ऑडियो तीन, पुस्तक का नाम बलिवैश्व यज्ञ, लेखक वेदमूर्ति तपोनिष्ठ पंडित श्री राम शर्मा आचार्य जी। पारिवारिक लड़ाई झगड़े का कारण साथ बैठकर भोजन न करना, साप्ताहिक सत्संग एवं स्वाध्याय न करना है। छोटे बड़ों का मान सम्मान न करें और सबसे अहम बात यह है कि जिस घर में बलिवैश्व न होता हो। बिहार दरभंगा ज़िले में एक परिवार में पैतृक संपत्ति के बंटवारे को लेकर भयंकर झगड़ा झंझट हो रखा था। सारा परिवार अशांत था और घर के सब सयाने लोग चिंतित थे। उस कस्बे में हमारी शांतिकुंज की टोली कार्यक्रम हेतु पहुँची और हमारे स्थानीय कार्यकर्ताओं ने उन्हीं के यहाँ टोली को ठहराया था। हवेली बहुत बड़ी थी। रात्रि को कार्यक्रम समाप्त होने पर परिवार के वृद्ध सज्जन टोली नायक से मिले और अपने परिवार में पैतृक संपत्ति के बंटवारे हेतु भयंकर अशांति की बात बताई। टोली नायक ने पूछा, बाबूजी घर में भोजन कौन बना रहा है? बड़ी बहू। बड़ी बहू से टोली नायक ने पूछा, क्या आप परिवार में सहकारिता, शांति और समृद्धि चाहती हो? बोली हाँ जी। तो आप नित्य बलिवैश्व करके ही भोज सबको भोजन दो। छह माह के बाद पूरा परिवार शांति कुंज आया और बताया कि हमारे परिवार में सुख शांति हो गई और सब सदस्य कहते हैं हमें संपत्ति नहीं चाहिए। अब सभी भाई एक दूसरे को देने के लिए लड़ा करते हैं। अतः परिवार की सुख शांति का रहस्य है बलिवैश्व यज्ञ। परम पूज्य गुरुदेव का आश्वासन। युग ऋषि, युग दृष्टा परम पूज्य गुरुदेव पंडित श्री राम शर्मा आचार्य जी ने कहा, सबके लिए सद्बुद्धि और सत्कर्म की प्रेरणा देने वाले यज्ञ नारायण को मैं व्यापक बनाकर घर घर में यज्ञ का पूजन कराना चाहता हूँ। आप उसके प्रचार प्रसार में हमारे सहयोगी बने। आपको आपके गाँव और इलाके में भी इस अभियान को चलाना है। यज्ञ छोटे हो या बड़े, पर भारतवर्ष में यज्ञों की हवा फैलेगी, वातावरण बनेगा, उसमें आपके सहयोग और सहायता की ज़रूरत है। अगर आप सहयोग और सहायता करेंगे तो खाली हाथ नहीं रहेंगे, मालामाल हो जाएँगे। प्रत्येक घर में बलि वैश्व के रूप में यज्ञ भगवान की स्थापना करो और उसकी लुप्त परंपरा पुनः स्थापित हो जाए, इसलिए प्राणपण से यत्न करो। अखंड ज्योति जुलाई 97। बलि वैश्व का स्वरूप छोटा है पर प्रेरणाएं बहुत बड़ी हैं। यज्ञ बड़ा हो या छोटा, बलि वैश्व हो, परंतु उसे घर घर में चलाना है। गायत्री परिवार का यह अभियान विशुद्ध रूप से उत्तम नागरिकों की खदान साबित होगा। इससे राष्ट्र की बड़ी सेवा होगी। परम पूज्य गुरुदेव आश्वासन देते हैं, इस यह अभियान में शामिल होने वाले गायत्री परिवार के परिजनों का जो समय लगेगा, श्रम लगेगा, पैसा लगेगा, हम आपको यकीन दिलाते हैं कि उसका सौ गुना होकर आप लोगों को घूम फिर के वापस मिलेगा।
आप उससे भी ज़्यादा शारीरिक, मानसिक, पारिवारिक, आर्थिक और आध्यात्मिक लाभ उठाएँगे। आपको हम यकीन दिलाते हैं कि इस यज्ञ अभियान से आपको सब तरह के लाभ होंगे। बलि वैश्व करें, महानता अपनाएँ। समस्या व्यक्ति निर्माण की है। उज्जवल भविष्य की कामना सभी करते हैं, किंतु उसके लिए उज्जवल चरित्र संपन्न व्यक्ति चाहिए, जिसके मन मस्तिष्क में हीन भाव और ओछे विचार भरे हैं, उनसे उज्जवल भविष्य के निर्माण की आशा कैसे की जा सकती है? अच्छे व्यक्ति सबको चाहिए, परंतु उन्हें गढ़ा खरीदा कहाँ जाए? युग ऋषि ने इस समस्या का समाधान दिया है, इसलिए उन्होंने व्यक्ति निर्माण के साथ परिवार निर्माण की भी जरूरत बताई है। परिवार को उन्होंने व्यक्ति निर्माण की टकसाल, चरित्र निर्माण की प्रयोगशाला, व्यायामशाला तथा समाज निर्माण की सक्रिय मजबूत इकाई कहा है। जो लोग युग निर्माण की ईश्वरीय योजना में सार्थक, सुनिश्चित, टिकाऊ योगदान करना चाहते हैं, उन्हें परिवारों को युग ऋषि द्वारा बतलाई गई उक्त परिभाषाओं के अनुरूप बनाना चाहिए। सर्जन कार्य कामनाओं के ख्वाब देखने से नहीं सकते, उसके लिए तो तप और कौशल का विकास और प्रयोग करना होता है। परिवार में ऐसा वातावरण बनाना होता है जो जाने अनजाने सभी के मन अंतःकरण पर धीरे धीरे अपना प्रभाव छोड़ता रहे। ऐसा वातावरण घर परिवार में बनाने के लिए ऋषि ने पाँच सूत्र दिए हैं। पहला, पूजा स्थल पर नमन वंदन। दूसरा, सामूहिक प्रार्थना का क्रम। तीसरा, पारिवारिक सत्संग। चौथा, नित्य प्रणाम अभिवंदन का क्रम तथा पांचवा, बलिवैश्व प्रक्रिया का पालन। इनके उद्देश्य और स्वरूप निम्न अनुसार हैं। पहला, नमन वंदन। घर के किसी उपयुक्त स्थल पर पूजा का छोटा बड़ा स्थान हो, वहाँ गायत्री माता का चित्र रहे अथवा परंपरागत पूजा गृहों में कम से कम गायत्री महामंत्र की स्थापना हो। जो सदस्य नियमित उपासना करते हों, वे उपासना क्रम में गायत्री मंत्र का जप अवश्य करें। मंत्र जप अथवा इष्ट नाम जप के साथ भावना करें, हे परमात्मा, हम सबको सद्बुद्धि दें, उज्जवल भविष्य के मार्ग पर आगे बढ़ाएँ। परिवार के बाकी सदस्य अपने मुख्य कार्य पर जाने से पहले या भोजन से पहले वहाँ मस्तक झुकाकर अपने लिए और सबके उज्जवल भविष्य की प्रार्थना करके जाएँ। पूज्य गुरुदेव ने कहा है, मनुष्य महान है और उससे भी महान है उसका सृजेता। उसके साथ भाव भरा संपर्क बनाए रहने से व्यक्ति के अंदर महानता के बीज विकसित होने लगते हैं। सामूहिक प्रार्थना। अनुभवी संतों का मत है कि जो एक साथ प्रार्थना करते हैं वे आपस में प्यार सहकार पूर्वक साथ साथ बने रहते हैं। हो सके तो रोज शाम को नहीं तो कम से कम सप्ताह में एक बार साथ साथ प्रार्थना आरती भजन करें। पांच या एक दीपक जलाकर ही दीपक के साथ यह क्रम सरसता एवं सरलता से चलाया जा सकता है। क्रम पूरा होने पर सब अपने से बड़ों को प्रणाम करें, बड़े छोटों को स्नेह आशीष प्रदान करें। पारिवारिक सत्संग।
इसे भी नित्य या साप्ताहिक सत्संग के साथ जोड़ा जाना उपयोगी रहता है। स्थिति के अनुसार अलग से भी इसका क्रम चलाया जा सकता है। आजकल फिल्म, टीवी, विभिन्न घटनाक्रमों आदि से हीन विचारों का आक्रमण तो होता ही रहता है। उनसे बचने का उपाय यही है कि घर परिवार में सत्संग, कथाओं, उदाहरणों के माध्यम से मन मस्तिष्क में अच्छे विचारों, भावों का संचार किया जाता रहे। नित्य प्रणाम। अभिवंदन सवेरे उठकर अथवा स्नान या पूजा के बाद अपने से सभी बड़ों को झुककर प्रणाम करें। बड़े छोटों को स्नेह आशीष देते हुए उनके द्वारा किए गए अच्छे कार्यों की सराहना करें या वैसी प्रेरणा दें। बलि वैश्व प्रक्रिया। यह यज्ञ का एक ऐसा सुगम स्वरूप है जिसे हर कोई सहजता से कर सकता है। इसके अंतर्गत पकाए गए भोजन का एक अंश यज्ञ भगवान को अर्पित करने के बाद ही भोजन किया कराया जाता है। असाधारण महत्व। एक मान्य कहावत है, जैसा खाएं अन्न वैसा बने मन। अन्न के स्थूल गुणों से शरीर का पोषण होता है तथा उसके अंदर सन्निहित सूक्ष्म भावों, संस्कारों के अनुरूप मन का विकास होता है। अन्न में यज्ञीय भावना और यज्ञीय प्रक्रिया से श्रेष्ठ मन बनाने योग्य संस्कार स्थापित किए जा सकते हैं। स यद्वैश्वदेवेन यजते अग्निरेव ताहि भवत्यग्नेरेव सायुज्य सलोकतां जयति। शतपथ। अर्थात जो भी व्यक्ति वैश्वदेव यज्ञ करता है वह अग्नि ही हो जाता है और अग्नि के सायुज्य और सालोक्य को प्राप्त करता है। सायं प्रातः वैश्वदेव कर्तव्यो बलिकर्म च अन्नस्तापि कर्तव्यमन्यथा किल्विषी भवेत्। प्रातःकाल एवं सायंकाल भोजन से पहले बलिवैश्व करना चाहिए, अन्यथा पाप भोजन बनाना पड़ता है। श्रुति का निर्देश है कि भोजन बनाकर केवल अकेले खाने वाला पाप ही खाता है। केवलाद्यो भवति केवलादि ऋग्वेद। मनुष्य के जीवन में यज्ञ का महत्व तथा यज्ञीय संस्कार युक्त भोजन के बारे में गीता का मत बहुत ही स्पष्ट है। सह यज्ञा प्रज्ञा सृष्टवा पुरोवाच प्रजापति अनेन प्रसीवस्य ध्वमेश वो सृष्टि काम धुक। गीता तीसरा श्लोक। प्रजापति ने यज्ञ और प्रजा को साथ साथ सृजा। प्रजा से कहा, तुम यज्ञ की आराधना करो, यह तुम्हारी आवश्यकताएं पूर्ण करेगा। इष्टान भोगान विहि वो देवा दास्यन्ते यज्ञ भाविता ते दत्तान प्रदायेभ्यो यो भुक्तेन स्तेन एव सह। यज्ञ द्वारा प्रसन्न किए गए देवता तुम्हें इष्ट भोग प्रदान करेंगे। इन देव अनुदानों को जो उन्हें भेंट किए बिना ही भोगने लगे वह चोर है। यज्ञ शिष्टाशिनः सन्तो मुच्यन्ते सर्वकिल्बिषे भुञ्जते ते त्वद्यं पापा ये पंचत्यात्मकारणात्।
यज्ञों में शेष बचे हुए अन्न को खाने वाले सज्जन पाप कर्मों से छूट जाते हैं। जो केवल अपने लिए ही पकाते खाते हैं, वे पाप ही खाते हैं। आहार यज्ञीय संस्कार युक्त रहने के संबंध में कुछ अन्य उदाहरण देखें। नार्यमणम पुष्यन्ति नो सखाय केवलाद्यो भवति केवलादि। मनुष्यों और देवताओं के बीच का संपर्क सूत्र यज्ञ ही है। उसको सुदृढ़ बनाने के लिए पहले हवन करें, तब खाएँ। विद्धशीषा भवने नित्यम नित्यम वामृत भोजनः विद्धसो भुक्तशेषम तु यज्ञशेषम तथामृतम। धर्म धारणाओं का पोषण करने के उपरांत बचा हुआ अन्न विघस कहलाता है। यज्ञ के बचे हुए को अमृत कहते हैं। मनुष्य को विघस एवं अमृत का ही भोजन करना चाहिए। अध्यम स केवलम भुक्ते यह पंचत्यात्म कारणात् यज्ञशिष्टासनम हेत सतामन्न विधीयते। सज्जन यज्ञ से बचे हुए को ही खाता है, जो अपने लिए ही कमाता खाता है वह तो पाप ही खाता है। यह उदार परमार्थ जन जन के मन मन में बनी रहे, उस मानवीय धर्म कर्तव्य का नित्य स्मरण बना रहे, इसलिए नित्य उद्योगन के रूप में बलिवैश्व करना होता है। बलिवैश्व संक्षिप्त नाम है, पूरा शब्द बलिवैश्व देव। इसमें तीन शब्दों का समावेश है। बलिवैश्व, इनका अर्थ इस प्रकार होता है: बलि, उपहार, अनुदान। वैश्व सबके लिए, देव दिव्य प्रयोजनों के लिए। तीनों को मिलाकर बनता है बलि वैश्व देव, अर्थात उच्च उद्देश्यों के लिए सार्वजनिक हित साधना के लिए प्रस्तुत किया गया अनुदान। बलिवैश्व प्रक्रिया का महत्व जितना अधिक है, उसका विधि विधान उतना सरल है। इस तथ्य को स्पष्ट करते हुए युग ऋषि लिखते हैं, दैनिक उपासना में अकेला गायत्री जपते ही पर्याप्त नहीं, उसके लिए अग्निहोत्र भी साथ चलना चाहिए। यहाँ यह कठिनाई सामने आती है कि हवन में समय लगता है, वस्तुएँ भी अनेकों इकट्ठी करनी पड़ती है, विधान से सभी अवगत भी नहीं होते, खर्च भी पड़ता है। इन चारों कठिनाइयों के लिए एक सुगम परंपरा बलिवैश्व की चली आती है, उसे इन दिनों विस्मृत एवं उपेक्षित कर दिया गया है। आवश्यकता इसकी है कि उसका भी महत्व समझा जाए और गायत्री परिवार में उसे प्रचलित पुनर्जीवित किया जाए। दीपक का आर्थिक मूल्य कितना ही स्वल्प क्यों न हो, रात्रि के सघन अंधकार में बिना ठोकरे खाए निर्वाह करने तथा कुछ महत्वपूर्ण कृत्य कर सकने की क्षमता उसी आलोक से उपलब्ध होती है। दैनिक अग्निहोत्र की संक्षिप्तम प्रक्रिया बलि वैश्व के संबंध में भी यही बात कही जा सकती है। आवश्यकता न होने पर भी रात्रि के आरंभ में दीपक जलाने की परंपरा है। इसमें प्रकाश के प्रति श्रद्धा अभिव्यक्ति का भाव है। ठीक इसी प्रकार बलि वैश्व के रूप में अग्निहोत्र का संक्षिप्त अभिवंदन प्रचलन समझा जा सकता है।
गायत्री जप की तरह ही बलि वैश्व को भी उपासना परक दैनिक धर्म कृत्य माना गया है और विधान है कि इन दोनों को करने के उपरांत ही भोजन ग्रहण किया जाए। इस प्रकार के प्रतिबंध से एक तो मर्यादा बनी रहती है, दूसरे यह अनुभव होता रहता है कि प्रस्तुत निर्धारण को भोजन जैसी अनिवार्य आवश्यकता से भी अधिक महत्वपूर्ण माना जाए। स्पष्ट है कि जितना महत्व समझा जाता है उसे उतना ही गहराई और बारीकी से समझने की चेष्टा की जाती है। जिसको मान मिलेगा, जिसका मूल्यांकन होगा, उसने अपनाया भी जाएगा। गायत्री रूपी सद्बुद्धि और यज्ञ रूपी सत्कर्म को जीवन क्रम में घुला लेने के उपरांत सर्वतोमुखी प्रगति का द्वार खुलना सुनिश्चित है। इन्हीं दो कदमों को उठाते हुए पूर्णता के लक्ष्य तक पहुंचना और बीच बीच के विरामों पर एक से एक बड़ी चढ़ी भौतिक एवं आत्मिक सफलताएं सिद्धियां प्राप्त करते चलना संभव हो सकता है। संध्या वंदन के रूप में गायत्री उपासना और दैनिक अग्निहोत्र के रूप में उपरोक्त पांच आहुतियां हमारे समस्त परिवार में चल पड़नी चाहिए। हर परिवार में गायत्री उपासना का वातावरण रहे और बलि वैश्व के रूप में अग्निहोत्र होता रहे तो समझा जाएगा कि गायत्री माता और यज्ञ पिता के युग्म का पूजा विधान ठीक तरह से चल रहा है। दैनिक यज्ञ का विधान सामान्य भोजन की पांच आहुतियों देने जैसा सरल कर देने पर भी उसके मूल तत्व ज्ञान में कोई अंतर नहीं रहता। हर कर्मकांड के पीछे उच्च स्तरीय तत्व ज्ञान का समावेश रहता है। बलिवैश्व दैनिक यज्ञ के पीछे भी एक दर्शन है, वह यह कि परमार्थ प्रयोजन को जीवन चर्चा में घुला कर रखा जाए, मात्र पेट के लिए ही न जिया जाए। अपने श्रम, समय, ज्ञान, मनोयोग जैसे साधन उतने ही निजी उपयोग में लिए जाएं जितना कि औसत भारतीय के निर्वाह में प्रयुक्त होता है। शेष को पिछड़ों को उठाने और सत्प्रयत्नों को आगे बढ़ाने में लगा दिया जाए। बलिवैश्व के दो पक्ष हैं, एक पक्ष में सत्प्रवृत्तियों का संवर्धन और दूसरा है पिछड़ों की सहायता। सहृदयता, सज्जनता के पीछे यही दो उद्देश्य प्रधान रहते हैं। यही उद्देश्य बलि वैश्व के भी हैं। सुगम विधि विधान। बलि वैश्व की महत्ता बहुत बड़ी है और विधि विधान बहुत सुगम है। इसे घर में गृहिणियाँ बड़ी सहजता से कर सकती हैं। प्रक्रिया इस प्रकार है। इष्ट देव को भोग लगाने के भाव से सफाई एवं पवित्र भावना के साथ भोजन पकाया जाए। पकाए हुए भोजन में से नमक, मिर्च, मसाले वाले पदार्थ छोड़कर फीके या मीठे पदार्थों में से थोड़ा सा अंश एक साफ तस्तरी में निकाल लें। उसमें थोड़ा सा घी, शक्कर अथवा हवन सामग्री मिलाकर बड़े चने आकार की पांच गोलियां बना लें। यदि चूल्हे में ईंधन जलाकर भोजन बनाया गया है तो उसमें कुछ अंगारे किसी मिट्टी के सकोरे या धातु के चौड़े पात्र में रख लें। फिर नीचे लिखे क्रम में पांच आहुतियां भावनापूर्वक दें। गायत्री मंत्र बोलकर स्वाहा के साथ पहली आहुति होम करें।
और कहें इदम ब्रह्मणे इदम न मम। दूसरी आहुति इसी प्रकार होम कर कहें इदम देवेभ्य इदम न मम। तीसरी आहुति के बाद कहें इदम ऋषिभ्य इदम न मम। चौथी आहुति के बाद कहें इदम नरेभ्य इदम न मम। पांचवी आहुति के बाद कहें इदम भूतेभ्य इदम न मम। पांचों आहुतियों के बाद अग्नि के चारों ओर जल घुमाकर हवन पात्र को एक और रख दें। अन्न भस्म हो जाने तथा अग्नि शांत हो जाने पर उस भस्म को तुलसी के गमले या किसी पवित्र स्थल पर वृक्ष की जड़ में डाल दें। यदि स्टोव पर या गैस के बर्नर पर भोजन पकाया जाता है तो यह आहुतियाँ सहजता से दी जा सकती है। लोहे की मजबूत जाली वाली छन्नी को लौ के ऊपर करके आहुतियाँ डाली जा सकती है। कोई धातु का कम गहरा पात्र सड़ासी से पकड़कर लौ पर करें अथवा सब्जी चलाने के धातु के चमचे जिसमें बघार आदि लगाए जाते हैं उसे लौ पर रखकर आहुतियाँ दी जा सकती हैं। शांति कुंज में तांबे का एक ऐसा पात्र भी तैयार किया गया है जिसे गैस पर रखकर उसमें आहुतियाँ समर्पित की जा सकती है। सभी प्रयोग करके देखे गए हैं, सफल हैं। अपनी सुविधा अनुसार किसी को भी अपनाया जा सकता है। पंच महायज्ञ। बलिवैश्व की पांच आहुतियों को तत्वदर्शियों ने पंच महायज्ञ की संज्ञा दी है। इस कथन का स्पष्टीकरण देते हुए युग ऋषि ने वांग्मय 26 में लिखते हैं, बलिवैश्व की पांच आहुतियों को पंच महायज्ञ क्यों कहा गया है? बोलचाल की भाषा में किसी शब्द के साथ महाशब्द लगा देने से उसका अर्थ बहुत बड़ा हो जाता है। यज्ञ शब्द से भी सामूहिक अग्निहोत्र का बोध होता है। फिर महाशब्द लगा देने का अर्थ यह होता है कि कोई विशाल का आयोजन होना चाहिए। प्रायः सौ कुंडीय, पच्चीस कुंडीय यज्ञ आयोजनों को महायज्ञ की उपाधि से विभूषित किया जाता है। फिर आहार में से छोटे छोटे पांच ग्रास निकालकर आहुतियां दे देने मात्र की दो मिनट में संपन्न हो जाने वाली क्रिया को महायज्ञ नाम क्यों दिया गया? इतना ही नहीं, हर आहुति को महायज्ञ की संज्ञा दी गई, ऐसा क्यों? यदि बलिवैश्व महायज्ञ नाम दिया जाता है तो कम से कम उससे इतना बोध तो होता है कि पांच आहुतियों वाला कोई बड़ा आयोजन है। पंच महायज्ञ नाम देने से तो यह अर्थ निकलता है कि अलग अलग पांच महायज्ञ का कोई सम्मिलित आयोजन हो रहा होगा। इसका तात्पर्य किसी अत्यधिक विशालकाय धर्मानुष्ठान जैसी व्यवस्था होने जैसा ही कुछ निकलता है। इतने छोटे कृत्य का नाम इतना बड़ा क्यों रखा गया? यह वस्तुतः एक आश्चर्य का विषय है। नामकरण की यह विसंगत भूल ऋषियों ने कैसे कर डाली, यह बात अनबुझ पहेली जैसी लगती है। वस्तु स्थिति का पर्यवेक्षण करने से तथ्य सामने आ जाते हैं और प्रकट होता है कि यहाँ न कोई भूल हुई है और न कोई विसंगति है। अंतर इतना ही है कि कृत्य के स्थान पर तथ्य को प्रमुखता दी गई है, दृश्य के स्थान पर रहस्य को, प्रेरणा को ध्यान में रखा गया है। साधारणतया दृश्य को, कृत्य को प्रमुखता देते हुए नामकरण किया जाता है, किंतु बलि वैश्व की पांच आहुतियों के पीछे जो प्रतिपादन जुड़े हैं उन पांचों को एक स्वतंत्र यज्ञ नहीं महायज्ञ माना जाता है। स्पष्टीकरण की दृष्टि से हर आहुति को एक एक स्वतंत्र नाम भी दिया गया है।
पांच आहुतियों को जिन पांच यज्ञों का नाम दिया गया है, उनमें शास्त्रीय मतभेद पाया जाता है। इन मतभेदों के मध्य अधिकांश की सहमति को ध्यान में रखा जाए तो इनके नाम ब्रह्मयज्ञ, देवयज्ञ, ऋषि यज्ञ, नर यज्ञ, भूत यज्ञ ही प्रमुख रूप से रह जाते हैं। मोटी मान्यता यह है कि जिस देवता के नाम पर आहुति दी जाती है वह उसे मिलती है। फलतः वह प्रसन्न होकर यज्ञकर्ता को सुख शांति के लिए अभिष्ट वरदान प्रदान करते हैं। यहाँ देवता शब्द का तात्पर्य समझने में भूल होती रहती है। देवता किसी अदृश्य व्यक्ति जैसी सत्ता को माना जाता है, पर वस्तुतः बात वैसी है नहीं। देवों का तात्पर्य किन्हीं भाव शक्तियों से है जो चेतना तरंगों की तरह इस संसार में एवं प्राणियों के अंतराल में संव्याप्त रहती है। साधारणतया वे प्रसुप्त पड़ी रहती है और मनुष्य सशक्तियों से, सद्भावना से और संप्रवृत्तियों से रहित दिखाई पड़ता है। इस प्रसुप्ति को जागृति में परिणत करने वाले प्रयासों को देवाराधन कहा जाता है। अनेकानेक धर्मानुष्ठान, योग साधन, तप विधान, मंत्राराधन इन देव प्रवृत्तियों को प्रखर सक्रिय बनाने के लिए ही किए जाते हैं, जो प्रतीक के माध्यम से प्रेरणा प्रयोजन तक पहुंच जाते हैं, उन्हीं की देव पूजा सार्थक होती है। पंच महायज्ञों में जिन ब्रह्म, देव, ऋषि आदि का उल्लेख है, उन्हें निमित्त आहुति देने का अर्थ इन्हें अदृश्य व्यक्ति मानकर भोजन कराना नहीं, वरन यह है कि इन शब्दों के पीछे जिन देववृत्तियों का, सत्प्रवृत्तियों का संकेत है, उनके अभिवर्धन के लिए अंशदान करने की तत्परता अपनाई जाए। ब्रह्म यज्ञ का अर्थ ब्रह्म ज्ञान, आत्मज्ञान की प्रेरणा, ईश्वर और जीव के बीच चलने वाली पारस्परिक आदान प्रदान प्रक्रिया है। देवयज्ञ का उद्देश्य है पशु से मनुष्य तक पहुंचाने वाले प्रगति क्रम को आगे बढ़ाना, देवत्व के अनुरूप गुण कर्म का विकास विस्तार, पवित्रता और उदारता का अधिकाधिक संवर्धन। ऋषि यज्ञ का तात्पर्य है पिछड़ों को उठाने में संलग्न करुणार्ध जीवन नीति, सदाशयता संवर्धन की तपश्चर्या, पूर्व पुरुषों ऋषियों के आदर्शों को आत्मसात करना। नर यज्ञ की प्रेरणा है मानवीय गरिमा के अनुरूप वातावरण एवं समाज व्यवस्था का निर्माण, मानवीय गरिमा का संरक्षण, नीति और व्यवस्था का परिपालन, नर में नारायण का उत्पादन, विश्व मानव का श्रेय साधन। भूत यज्ञ की भावना है प्राणी मात्र तक आत्मीयता का विस्तार, अन्याय जीवधारियों के प्रति सद्भावनापूर्ण व्यवहार, वृक्ष वनस्पतियों तक के विकास का प्रयास। इन पांचों प्रवृत्तियों में से व्यक्ति और समाज की सर्वतोमुखी प्रगति, पवित्रता और सुव्यवस्था के सिद्धांत जुड़े हैं। जीवनचर्या और समाज व्यवस्था में इन सिद्धांतों का जिस अनुपात में समावेश हो जाएगा, उसी क्रम से सुखद परिस्थितियों का निर्माण निर्धारित होता चला जाएगा। बीज छोटा होता है किंतु उसका फलितार्थ विशाल वृक्ष बनकर सामने आता है। चिंगारी छोटी होती है, अनुकूल अवसर मिलने पर वही दावानल का रूप धारण कर लेती है। गणित के सूत्र छोटे होते हैं पर उनसे जटिलताएं सरल होती चली जाती हैं।
अणु जीवाणु तनिक से होते हैं, पर जब भी उन्हें अपना पराक्रम दिखाने का अवसर मिलता है, चमत्कारी प्रतिक्रिया उत्पन्न करते हैं। बलिवैश्व की पांच आहुतियों का दृश्य स्वरूप तो तनिक सा है, पर उनमें जिन पांच प्रेरणा सूत्रों का समावेश है, उन्हें व्यक्ति और समाज की सर्वतोमुखी प्रगति के आधारभूत सिद्धांत कहा जा सकता है। इनका निरंतर ध्यान रहे, इनके अनुरूप जीवन की नीति एवं समाज की व्यवस्था बनाने का प्रयत्न होता रहे, उसकी स्मृति हर रोज ताज़ा होती रहे, उसके लिए पांच आहुतियां देकर पांच आदर्शों के प्रतीक पूजा को महत्वपूर्ण माना गया है। यज्ञकर्ता बलिवैश्य कर्म करते हुए इन पांचों के अनुग्रह वरदान की अपेक्षा करता है। यह आशा तब निसंदेह पूरी हो सकती है जब आहुतियों के पीछे जो उद्देश्य सन्निहित हैं उन्हें व्यवहार में उतारा जाए। इन्हीं उत्कृष्टताओं का व्यापक प्रचलन अवलंबन इन पंच महायज्ञ प्रक्रिया का मूलभूत प्रयोजन है। बलिवैश्व को इन्हीं देव प्रेरणाओं का प्रतीक प्रतिनिधि माना जा सकता है। कहना ना होगा कि ये आदर्श जिस अनुपात से अपनाए जाएंगे, उसी के अनुरूप व्यक्ति में देवत्व की मनःस्थिति और संसार में स्वर्गीय परिस्थिति का मंगलमय वातावरण दृष्टिगोचर होगा। युग परिवर्तन यही है। बलिवैश्व की प्रेरणाएं प्रकारांतर से नवयुग की सुखद संभावनाओं का बीजारोपण करती हैं। गायत्री माता के एक अलंकारिक चित्रण में उनके पांच मुख दिखाए गए हैं। यह पांच मुख पांच देव हैं। पंचकोश, पंचतत्व, पंचगव्य, पंचामृत, पंचरत्न, न्याय पंच, जड़ी बूटी पंचांग आदि के कितने ही पंचक हैं। गायत्री माता के पांच मुखों और बलिवैश्व के पंच यज्ञों के साथ उनकी विवेचना की जाती है। प्राचीन भारत की गौरव गरिमा के आधारभूत कारण उन्हीं आदर्शों का परिपालन था। नवयुग के अवतरण एवं उज्जवल भविष्य के निर्धारण में इन्हीं को चरितार्थ करना पड़ेगा। महिलाएं बलिवैश्व की प्रक्रिया बड़ी आसानी से चलाती रह सकती हैं। यज्ञ वशिष्ठ परोसे जाने का अपना महत्व है। इसमें अपनी महान सांस्कृतिक परंपरा का निर्वाह होता है। साथ ही यज्ञ में बने हुए को ही खाने का तत्वदर्शन समझने, समझाने एवं हृदयंगम करने से व्यक्ति एवं समाज की सर्वतोमुखी सुख शांति समृद्धि का द्वार खुल सकता है। देकर खाने, मिल बांट कर उपयोग करने की नीति को देववृत्ति कहते हैं। यह जहाँ भी जितने अंश में भी प्रयुक्त होगी, वहीं उसी अनुपात से सदाशयता बढ़ेगी। कहना ना होगा कि सदाशयता ही सर्वतोमुखी प्रगति की आधारशिला है। सतयुग की स्वर्णिम युग की सुखद संभावनाओं का आशा केंद्र उसी को समझा जा सकता है।